पैले हाथ है दोलाद एस अब जीद खरज करेंगें पैस भी निकालेंगे हाथ भी चलागें पैस ऑपड़ पकड़ेंगे बाहर जाओने खाकर आऊंगें हम सब अपने दिल केहता और हमें जर्दे बनना अल्ला के तावे भर्मार धिशलमान मुस्तकिल मान मुसलसल मान और जब तक जिलेगा जब तक मान और इमान की कोई हद नहीं है और इमान की कोई हद नहीं है इमान की कोई हद नहीं है और इमान तुम तो इतना बढ़ा लो के हवाय लोड़ो इमान तुम तो इतना हो जा जिसकी कोई ठिकाना नहीं है उसकी कोई इलमों की हदी नहीं उसे चुटी नमी ली जिसने सबक याद करा इमान तो ऐसी चीज है हम समझते हैं साफ इमान कोई ऐसी बगैर कुर्वानी के बगैर परसानी के बगैर जान माल वक्त लगाए वे हमें इमान आजा कभी नहीं आ सकता इस सारी कुर्वानी हमें देनी पड़नी एक डॉंक्टर साब थे और वो डॉंक्टर साब मरी जोगू देख रहे थे एक साब आए उनके पास और दो बच्चों को लेकर आ गया दो बच्चों को लेकर आगए अब देखा तो दोनों की सूरत एक नाम भी बिल्कुल मिलते जुलते मरज भी एक ही मावाब भी एक ही पैदाइस भी एक ही दिन की एक घंड़े की आगे पीछे की अब दाक्टर साब मालूम क्या हाग कोने कि मैं इंका वाली दूंगे प्लेच्छा तो इनका इंका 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 अंतर जो मरा है वह एक ही है दवावी में एक ही दे दे लिए अल्ला को गमसर कोसिस करते हैं दोनों को दवाई दे दी और दोनों जने लेकर चलेगा उन्हें जब दूसरा दिन निकला तो एक बेटा उनके मुली पकड़ा रही है दूसरे बेटे का चलाजा जा रही है और डॉक्टर साब खाने का टेम था वो अपने खाने के लिए जा रहा है ते इससे पहले हाँ एक बच्चा आया था तुम अपने घर चले जाओ ये टॉक्टर में साव्न आ गया उन्हें ने तřील से बात बता ने कि नहीं तो दरल ग्राब्स ओर मोगी साहब और अजिसने बड़े अब्डे आंठीं होते हैं यह अपने टैम से हर काम करते हैं एग नियम बनावा होता है आए तो तो मुरूत वारत है वालिश साथ उनके बच्चा उनका अंगली को बहुत है तो तुम बोले वह यह तो दोनों बरावर हैं उसमें से एक बच्चा हमारा यहाएगा देखो एक का इंतकाल हो गया तो वह दीन की वाते अक्सार सुनते हैं जिसका जहां दून की तरफ कुछ होता उसकी समझ में आती हूं बहुर्ट भी करता है तो डॉक्टर साथ चक्कर में पड़ गए माबाप एक दवाई एक मरज एक दवाई एक और सबका वालिद भी एक वालदा भी एक और पैदाइस भ इसका इंतकाल हो गिया एक पॉल्दा ने अराम कर दिया शिपा हो गई और एक का इंतकाल हो गया यह सोच के आंखों में आसुआ गया घर चलेगा अब उनकी वालदा बेटी थी मूड़ा पिछाए वालदा कू तो उनका भी एक बेटा ही था हो समझे दीन के घर में भी पता तो वालदा कून उने अपनी मतलब इक राम की वज़े से गहरत की वज़े से कोई जबाब ना दिया